नमस्कार दोस्तों, जैसा कि देख रहे हैं मैं दीदारगंज खरसहन गांव में आया हूं, जो आपके सामने खड़े हैं महेंद्र सिंह दीदारगंज से। जैविक, पूर्ण रूप से जैविक खेती करते हैं।
सुभाष पालेकर कृषि।
मैं सुभाष पालेकर विधि से मतलब कृषि क्षेत्र में आज आपने माननीय मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री सबसे यानी जो है सम्मान पाए हुए हैं। हर तरह से इनको अवार्ड से यानी जो है सुसज्जित किया गया है। और मैं आज संयोग से यहाँ पर उपस्थित हुआ हूँ सर के साथ। और जीवामृत, घन जीवामृत कैसे बनाए जाते हैं, गाय से, गाय के मूत्र से, गोबर से, मैं इस चीज़ को यहाँ देखने के लिए आया हूँ। यहाँ पर हमारे यानी जो है किसान भाई जैसा कि आए हुए हैं, साथ में और भी यानी जो है साथी लोग हैं। यहाँ पर कुछ गायें हैं, आप लोग देख सकते हैं। इन गायों का मूत्र दिन भर में जो भी हो, दिन रात का जो भी हो, इकट्ठा किया जाता है। उसे इकट्ठा करके इस जगह कलेक्ट किया जाता है। जितना ही पुराना हो जाए, गोमूत्र जितना ही पुराना हो जाए, ये बहुत ही अच्छा काम करता है। और ये अंदर गायें हैं, सबका मूत्र और जो है कि गोबर इकट्ठा किया जाता है। जैसा कि जीवामृत और घन जीवामृत बनाने के लिए जो गाय का गोबर होता है वो यहाँ इकट्ठा किया जाता है और ये अगले सीजन के लिए तैयार किया जाता है। जीवामृत का छिड़काव करके घन जीवामृत तैयार किया जाता है और ये पूरे खेत में पूरे खेत के लिए जो है कि अवेलेबल होता है।